हेलो जी, राम राम जी सभी मेरे प्यारे भाई और बहनों को जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम देकर आए हैं। अब उनके मन में ये है कि कट ऑफ कितनी रहेगी। अब यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो हैं कि कट ऑफ इतनी जाएगी, इतनी जाएगी। तो मैं आपको एक सही एनालिसिस, सही विश्लेषण करके बताऊंगा जिसके द्वारा आप खुद समझ जाएंगे कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो चैनल पर अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं और वीडियो को शेयर करें। तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि कितने कैंडिडेटों ने एग्ज़ाम दिया है। तो यहाँ पर जो आज का अखबार है उसके अंदर तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस पदों के लिए सत्रह ज़िलों में जो एग्ज़ाम हुआ था, इसके अंदर आठ लाख चौवन हज़ार पाँच सौ इकसठ कैंडिडेटों ने एग्ज़ाम दिया है भाई। ठीक है, यानी लगभग आप साढ़े आठ लाख कैंडिडेटों ने एग्ज़ाम दिया है। हरियाणा के थे, कुछ अदर स्टेट के भी थे, ये बात भी है। लेकिन इससे पहले एक सीईटी का एग्ज़ाम हुआ था साथियों, ठीक है। तो उस सीईटी के एग्ज़ाम के अंदर, सीईटी एग्ज़ाम के अंदर जो कैंडिडेट बैठे थे वो सात लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ बहत्तर थे, पौने आठ लाख के करीब। इसमें साढ़े आठ लाख बैठे हैं। ठीक है साथियों, तो उसमें से उस टाइम साढ़े सैंतालीस नंबर और अड़तीस नंबर लेने थे। ठीक है, उसमें से कितने कैंडिडेट पास हुए थे, उसके अंदर से कैंडिडेट जो तीन लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बासठ हुए थे। अब मैं ये बात अब क्यों बता रहा हूँ, आप ये सोच रहे हैं कि सर ये बातें क्यों बता रहे हैं, यही तो हमें आंकड़ा दिखाएगा। तो उसमें चार लाख सोलह हज़ार ऐसे कैंडिडेट थे जो अड़तीस और साढ़े सैंतालीस नंबर नहीं ले चुके थे। अब की बार साढ़े आठ लाख कैंडिडेट है, तो इनके अंदर से भी ऐसे कैंडिडेट मौजूद हैं। ये जो कैंडिडेट थे वही आप और मेरे में से ही मौजूद थे, जो चार लाख सोलह हज़ार जो इतने नंबर भी नहीं ले चुके थे। तो वो कितने नंबर वालों ने कितना टॉप किया था वो आपको दिखाता हूँ मैं। ठीक है साथियों, तो यहाँ पर उस टाइम जब ये सीईटी का एग्ज़ाम लिया था एनटीए के द्वारा, तो उस टाइम जनरल के सत्तर से तिरासी पॉइंट पाँच छः तक नंबर लेने वाले कैंडिडेट सिर्फ बाईस सौ तीन थे जनरल कैटेगरी के। ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो उस टाइम उस एग्ज़ाम के अंदर सत्तर से तिरासी के लेने वाले, सत्तर से ऊपर नंबर लेने वाले सिर्फ बारह सौ आठ थे। एससी में सिर्फ एक सौ तिरासी कैंडिडेट थे साथियों जिन्होंने सत्तर से ऊपर नंबर लिए थे उस एग्ज़ाम के अंदर। और बीसीए के अंदर छः सौ छब्बीस थे और बीसीबी के अंदर थे सिर्फ सात सौ अड़सठ। और इसके अंदर अदर स्टेट के भी थे साथियों जिन्होंने सत्तर से ऊपर नंबर लिए थे वो बयासी कैंडिडेट थे। अगर टोटल मिलाया जाए इनका तो पाँच हज़ार सत्तर कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने उस टाइम दो हज़ार इक्कीस में सो क्या नाम है, सत्तर से ऊपर नंबर लिए थे। ठीक है साथियों, तो यहाँ पर बाकी फिर साठ से ऊपर नंबर लेने वाले काफ़ी थे हर एक जगह में। तो साथियों अब जो कट ऑफ, अब जो एग्ज़ाम हुआ है, ये ग्रुप सी का एग्ज़ाम दिया था छप्पन और सत्तावन वालों ने भी, ठीक है, उसमें से छाटे गए थे। ये हाई प्रोफाइल सीईटी के हाई रिजल्ट वाले कैंडिडेट थे। अब इनमें से इन्होंने एग्ज़ाम ग्रुप डी का भी दिया है, ये बात आप सभी जानते हो। तो कट ऑफ क्या रहेगी? तो साथियों अगर ग्रुप सी का रिजल्ट पहले निकल जाता है तो ये जो हाई प्रोफाइल कैंडिडेट हैं, हाई नंबर वाले, ये बाहर चले जाएंगे, ये ज्वाइन कर लेंगे। अगर नहीं जाते हैं, पहले रिजल्ट आ जाता है, तो कट ऑफ क्या रहेगी वो मैं आपको बताता हूँ। तो कट ऑफ रहेगी साथियों, जो जनरल की कट ऑफ है वो सिक्सटी एट, अड़सठ से बहत्तर नंबर के बीच में रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी और इससे कम होने के चांसेस भी कम ही है साथियों, क्योंकि पिछली बार 2018 के अंदर 18,000 कुछ पोस्ट थी, हरियाणा, हरियाणा एचएससी ने लिया था शिफ्टों के अंदर एग्ज़ाम और उसमें 69 गई थी, ठीक है। लेकिन अब की बार पोस्ट कम है और बच्चे अवेयर भी हैं, ठीक है। लेकिन अगर ग्रुप सी वाली भर्ती पहले हो जाती है तो कट ऑफ डाउन भी जा सकती है। लेकिन आपको मैं फिर भी बता देता हूँ कि झूठा दिलासा किसी को नहीं देना चाहिए। आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो अड़सठ से बहत्तर रहेगी। बी सी ए भी, बी सी ए जो कैंडिडेट है उनकी चौंसठ से छियासठ रहेगी, कम ज़्यादा डिफरेंस नहीं पड़ने वाला। बी सी बी की पैंसठ से सड़सठ के बीच में रहेगी, ई डब्ल्यू एस की पैंसठ से छियासठ के बीच में रहेगी, ठीक है साथियों। और इसमें एक कैटेगरी रह गई साथियों, इसमें जो एक कैटेगरी रह गई वो एस सी कैंडिडेट की रह गई है। एस सी कैटेगरी की सर कितनी जाएगी, तो एस सी की मैं आपको बता देता हूँ, एस सी की जो रहेगी वो बासठ प्लस रहेगी साथियों, ठीक है। मैंने बहुत सारी कट ऑफ बनाई हैं वी एल डी ए के ऊपर, ए एल एम के ऊपर, स्टाफ नर्स के ऊपर, और वो बिल्कुल सटीक बैठी हैं साथियों, क्योंकि ऐसे वीडियो अब सर्वे करवाते हैं, सर्वे करवाने से कुछ झूठे किसी के पचास बन रहे हो साठ बताएगा, क्योंकि अभी तो ऑफिशियल आंसर की ही नहीं आई है, नॉर्मलाइजेशन तो होना ही है, ठीक है। तो ऑब्जेक्शन मिलेगा, कुछ नंबर घटे बढ़ेंगे भी, लेकिन फिर भी कुछ भी हो जाए साथियों, उसके बाद भी कट ऑफ जो है आपकी लमसम यही रहेगी, ठीक है। आप कहीं भी यूट्यूब पर देख लें या कहीं रिजल्ट आने के बाद बिल्कुल पता लग जाए। और जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट होते हैं साथियों, उनके बारे में कोई वीडियो नहीं बताता। हैंडीकैप जो हैं उनकी जो है, जो एच एच है भाई हार्ड ऑफ हियरिंग, उनकी पैंतालीस एक रहेगी, और जो ओ एच है उनकी भाई साठ प्लस रहेगी, ठीक है। तो कट ऑफ आपकी ये रहेगी साथियों। पेपर आसान था मैं मानता हूँ, लेकिन पेपर सी ई टी का भी मुश्किल नहीं था, क्योंकि एन टी ए का पैटर्न है साथियों। इसके अंदर कैंडिडेट, अब ये जो कैंडिडेट थे साथियों, ये जो फेल हुए थे उस टाइम, ये देखो उस टाइम भी पास हुए थे इनका, ये आप देख सकते हो डाटा हर कैटेगरी वाइज के अंदर। तो साठ से ऊपर है वो सोलह हज़ार थे, साठ से सिक्सटी नाइन के बीच में, तो यही लमसम आंकड़ा है। आप एक नंबर को एक नंबर ना समझे, क्योंकि एक नंबर में हज़ारों कैंडिडेट कवर, कवर हो जाएंगे। मान लो अगर सिक्सटी एट है और सिक्सटी नाइन है, तो आप ये ना सोचें कि भी एक नंबर का फासला है, उस एक नंबर पे पाँच हज़ार कैंडिडेट भी मिल सकते हैं आपको। पोस्ट कितनी है? तेरह हज़ार कुछ पोस्ट है।
तो सिलेक्शन के लिए आपकी जो कट ऑफ, जो सेफ स्कोर है वो मैंने आपको बता दिया है, लगभग इतनी ही रहेगी। आपका रिजल्ट है वो एक महीने के अंदर आने की संभावनाएं हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो पेपर देकर आए हैं कैंडिडेट, ये कट ऑफ ज़रूर देखें और आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं ईमानदारी से तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोकने वाला। हंड्रेड परसेंट कट ऑफ इस तरह से कोई बताने वाला नहीं। साथियों जो देखिए आंकड़े, इतिहास जो होता है वो आंकड़े एकत्रित करता है और आंकड़ों के एनालिसिस के आधार पर ही आगे का जो रणनीति हो बनाई जाती है। ठीक है, ये कैंडिडेट ये तो है नहीं कि भाई दूसरे देश से आ गए और उन्होंने एग्ज़ाम दिया है। ये कैंडिडेट हरियाणा के हैं, कुछ अदर स्टेट के हैं, वो सारी मैंने डिटेल आपको बता दी है इस वीडियो के माध्यम से। और बासठ फीसदी उम्मीदवारों ने ये ग्रुप डी की परीक्षा दी है। कोई ने ये सोचा कि भाई हमारा तो होना ही नहीं, हम किस लिए दे के आए। ठीक है, तो ये कट ऑफ ऐसी थी कि हमने आपको, आप चाहते थे कि भाई कोई मैं चपड़ासी बनूँ, मैं कुछ बनूँ, माली बनूँ, तो बना दिया भाई हमने आपको, अगर आप कितने नंबर बन रहे हैं तो साथियों। ठीक है, तो ये कैंडिडेट ऐसे भी थे जिन्होंने, देखो यहाँ तो सिलेक्शन की बात है ग्रुप डी में, लेकिन यहाँ तो सैंतालीस पॉइंट पाँच और अड़तीस नंबर ही लेने थे, जिसमें चार लाख सोलह हज़ार तो फेल हो गए, जो इतने नंबर भी नहीं ले सके। अब उन्होंने फिर तैयारी की होगी, फिर मौका दिया होगा, लेकिन अगर वो नंबर बढ़ाने के बाद भी यहाँ तो भाई एक एक पॉइंट का खेल है। ठीक है साथियों, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपकी कोई बात है तो आप कमेंट बॉक्स में रिस्पेक्टफुली तरीके से लिखें। इसी प्रकार से आगे जो भी वीडियो आपको चाहिए उस तरह की वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रही। धन्यवाद, नमस्कार, राम राम। और।